मुझा ज़िए W.A.S.D.E. की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी सोयबीन की नई और पुरानी क्रॉप के एंडिंग स्टॉक में एक महीने के पहले के मुकाबले गिरावट आई है हाला की वैश्विक सोयबीन के एंडिंग स्टॉक में हलकी बड़त है शुकरवार को USDA ने 2021 में ब्राजील में सोयबीन का उतपादन 126 मिलियन मेट्रिक टन रहने का अनुमान जताया है पिछले महीने USDA का यही अनुमान 125 मिलियन मेट्रिक टन का था महीं ब्राजील का सोयबीन का वैपारीक उतपादन अनुमान 124.08 मिलियन मेट्रिक टन का है जहां USDA के ब्राजील के सोयविन उत्पादन अनुमान में पिछले महीने के मुकाबले बढ़ोतरी हुई है मई अर्जेंटीना के 2021 के उत्पादन अनुमान में भी बढ़ोतरी हुई है मई महीने में USDA ने अर्जन्टीना का सोयविन उत्पादन का अनुमान 42 मिलियन मेट्रिक टन का आखा था और वेपारी उत्पादन अनुमान 42.2 मिलियन मेट्रिक टन का था लेकिन USDA के जारी ताजा आखनों से पता चलता है कि 2021 में अर्जंटीना का सोयवीन उत्पादन मई महीने के मुकावले बढ़कर अब 43.4 मिलियन मेट्रिक टन का लगाया गया है 2021 में अमेरिका में सोयवीन का एंडिंग स्टॉक 205 मिलियन बुशल था और वेपारिक उम्मीद 217 मिलियन बुशल की थी मई में USDA ने अमेरिका का सोयवीन का एंडिंग स्टॉक का अनुमान 235 मिलियन बुशल होने का लगाया था USDA की रिपोर्ट के मुताविक 2021-22 के मुकाबले 2020-23 में अमेरिका के सोयवीन के एंडिंग स्टॉक में बढ़तरी हुई है लेकिन मई महीने के मुकाबले सोयबीन का एंडिंग स्टॉक थोड़ा कम है अमेरीका का 2022 में एंडिंग स्टॉक का अनुमान 280 मिलियन बुशल का लगाया गया है वेपारी अनुमान के अनुसार सोयबीन का एंडिंग स्टॉक 295 मिलियन बुशल रहने का है वही मई में 310 मिलियन बुशल का अनुमान लगाया गया था USDA की रिपोर्ट के अनुसार 2021 में पूरे विश्व में सोयबीन का एंडिंग स्टॉक 86.2 मिलियन मेट्रिक टन रहने का अनुमान है जो की मई महीने में USDA ने 85.2 मिलियन मेट्रिक टन का लगाया था और वेपारिक अनुमान 85.2 मिलियन मेट्रिक टन का है बात करें अगर विश्व के 2022-23 के सोयबीन के एंडिंग स्टॉक की तो 2022-23 में पूरे विश्व में सोयबीन के एंडिंग स्टॉक मई में 99.6 मिलियन मेट्रिक टन रहने का अनुमान लगाया था जो की अब USDA के ताजा आंकडों के मुताबिक 100.5 मिलियन मेट्रिक टन रह सकता है वही वेपारिक अनुमान 99.8 मिलियन मेट्रिक टन रहने का है विविड़ पोर्ट, मार्केट टाइम्स, टीवी पोर्ट, मार्केट टन रह सकता है